paneer ki sabji आपने बहुत सारे तरीक़ों से खाई होगी, बनाई होगी। रेस्टोरेंट्स में तरह तरह के paneer ki sabji मिलती है, लेकिन आज जो paneer ki sabji मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ बहुत ही टेस्टी है, फ्लेवरफुल है। ये सब्ज़ी इतनी इंटरेस्टिंग है कि आपको इसे पकाने में भी बहुत मज़ा आएगा, इस बात की तो मैं गारंटी दूंगी। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर 400 ग्राम paneer ले लिया है। ये देखिए बड़े-बड़े क्यूब्स में कट करके रखे हैं मैंने। और अब इसके लिए एक मैरिनेशन तैयार करना है, जिसके लिए एक बोल में मैंने ले लिया है सरसों का तेल। तो करीब दो से तीन बड़े चम्मच सरसों का तेल यहाँ लूँगी। फिर इसमें डाल दूँगी कुछ मसाले, जैसे कि हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, गरम मसाला, कसूरी मेथी, नमक स्वाद अनुसार, अदरक लहसुन का पेस्ट, दही इसमें डाल देना है। और बाइंडिंग के लिए यहाँ पर मैंने थोड़ा सा बेसन भून कर रखा है, उसे डाल दूँगी। सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। यहाँ पर हो सके तो गाढ़ी दही यूज़ करिए, और अगर हो सके तो सूती कपड़े में दही को रख कर उसका पानी निकाल के जो गाढ़ी दही अलग होती है उसे यूज़ करेंगे तो ये paneer के ऊपर अच्छे से इस मसाले की कोटिंग हो जाएगी। तो यहाँ पर ये देखिए पूरा मिक्सचर मैंने तैयार कर लिया है। अब इसे मैं paneer के ऊपर इस तरीके से डाल दूँगी। अच्छे से मिक्स कर लेना है। कसूरी मेथी यहाँ रह गया था तो मैंने बाद में डालकर उसे भी अच्छे से मिक्स कर लिया है। और अब इसे मैरिनेट होने के लिए रख दूंगी करीब आधे घंटे के लिए। तो इसे फ्रिज में रख सकते हैं, चाहे बाहर भी रहने दीजिए। फ्रिज में रखेंगे तो ज़्यादा अच्छे से मैरिनेशन होगा। तो मैरिनेशन के बाद अब चलिए चलते हैं अगले स्टेप पर। तो अगले स्टेप में मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई में ले लिया है चार से पाँच बड़े चम्मच तेल। इस तेल में मैं डाल दूँगी कुछ खड़े मसाले, जैसे कि दालचीनी, लौंग, इलायची और तेज़पत्ता। तो तेल अच्छे से गर्म हो जाने के बाद इस मसालों को मैंने यहाँ डाला है। तेल में ही आप चाहें तो हरी मिर्च भी बारीक काट कर डाल सकते हैं। बच्चों के लिए अगर बना रहे हैं तो हरी मिर्च आप यहाँ स्किप कर सकते हैं। मैंने हरी मिर्च यहाँ यूज़ नहीं किया है। मसाले में ही जो हल्का तीखा फ्लेवर होता है उतने ही तीखेपन में मैंने सब्ज़ी बनाई है और बहुत टेस्टी बनी थी। तो यहाँ पर इन मसालों को भून लेने के बाद अब इसमें मैं डाल दूँगी दो मीडियम साइज़ का प्याज बारीक काट कर, और इसे तब तक भूनना है जब तक कि प्याज थोड़े गोल्डन ब्राउन जैसे ना हो जाए। प्याज भुन जाए उसके बाद इसमें मैं डाल दूंगी चार मीडियम साइज़ के टमाटर, और अब इसे तब तक भूनना है जब तक कि टमाटर एकदम अच्छे से सॉफ्ट और पेस्ट जैसे इसकी कंसिस्टेंसी ना हो जाए। टमाटर डाला है तो यहीं पर मैं कुछ मसाले भी डाल रही हूँ, जैसे कि हल्दी पाउडर और कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इसे भी टमाटर के साथ ही भून लूँगी तो इससे ग्रेवी का रंग बहुत अच्छा आएगा। टमाटर डाला है तो इसमें मैं नमक भी डाल दूँगी, तो नमक डालने से टमाटर जल्दी सॉफ्ट हो जाएंगे, जल्दी पक जाएंगे। तो यहाँ पर इसे करीब तीन से चार मिनट के लिए लो से मीडियम आंच पर भूनना है। तो जब तक ये मसाला भून रहा है तब तक paneer टिक्का भी तैयार कर लेते हैं। तो ये देखिए, आप चाहें तो स्क्यूअर्स ले लीजिए और इस तरीके से इसमें paneer को लगाकर चूल्हे पर डायरेक्टली इसे सेक लीजिए, या फिर अगर आपके पास वायर मैश हो यानी जाली अगर हो तो उसके ऊपर भी paneer को डालकर इसे पका सकते हैं, थोड़ा सा भून सकते हैं। यहाँ पर ये देखिए टमाटर अभी सॉफ्ट होना शुरू हो गया है। चलिए ये देखिए चूल्हे पर paneer को इस तरीके से सेक लेना है। तो इससे paneer में बहुत ही अच्छा स्मोकी फ्लेवर आता है। तो इस तरीके से आप paneer को चूल्हे पर सीधे आंच पर सेक के paneer टिक्का बना लीजिए। ऐसा अगर ना करना हो तो अगर आपके पास वायर मैश इस तरीके से हो तो उस जाली के ऊपर इस तरीके से एक एक paneer के टुकड़ों को डालना है और दोनों तरफ से अच्छे से ब्राउन स्पॉट्स आने तक टिक्का बन जाए तब तक इसे सेक लेना है। तो इस तरीके से बहुत ही अच्छा सा स्मोकी फ्लेवर आएगा paneer में और ये paneer ग्रेवी के साथ बहुत ही टेस्टी लगती है। तो यहाँ पर paneer को इस तरीके से चूल्हे पर मैंने डाल दिया है वायर मैश के ऊपर और दोनों तरफ से पलटते हुए आंच को मीडियम से हाई फ्लेम पे रखना है। धीमे फ्लेम पर बहुत ज़्यादा वक्त लगेगा और साथ ही साथ paneer जो है डिहाइड्रेट हो जाएगा और फिर paneer हार्ड हो जाता है, इसीलिए तेज़ गैस पर ही इसे सेक लेना है। वैसे आप paneer टिक्का चाहें तो ग्रिल पैन के ऊपर भी थोड़ा सा बटर लगाकर उसमें सेक सकते हैं और फिर बाद में उसे कोयले की मदद से स्मोकी फ्लेवर दे लीजिए। तो ऐसे भी आप paneer टिक्का बना सकते हैं। तो यहाँ पर इस तरीके से ये देखिए पलट पलट कर मैंने paneer को सेक लिया है और बहुत ही अच्छे ब्राउन स्पॉट्स आ रहे हैं इस पर। तो ऐसे ही सब सेक के मैं एक प्लेट में निकाल लूँगी और इस तरीके से सारे paneer के पीसेस को सेक लेना है। तो बहुत ही ज़बरदस्त ये paneer टिक्का तैयार हुआ है। आप इसे हरी चटनी के साथ भी सर्व करिए, खाने में बहुत ही टेस्टी लगेंगे। तो चलिए अब चलते हैं आगे के स्टेप में। तो यहाँ पर ये देखिए, ये जो टमाटर मैंने डाला था अच्छे से सॉफ्ट हो गया है, पक गया है। इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं, तेल भी छूटने लगा है। तो अब इसमें मैं डाल दूँगी टमाटर की प्यूरी। तो दो मीडियम साइज़ के टमाटर को पीस कर उसकी प्यूरी बना ली थी, उसे डाल दूँगी और उसे भी तब तक पकाना है जब तक कि तेल ना छूटने लगे। तो इस सब्ज़ी को बनाने के लिए भुनाई करना एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट स्टेप है, यानी मसाले जितने अच्छे से भुनेंगे उतने ही टेस्टी ये सब्ज़ी बनेगी। ये देखिए paneer भी अच्छे से इसका टिक्का बन गया है। ये जो मसाला बच गया है इसे भी हम बाद में ग्रेवी में डालकर अच्छे से भून लेंगे, जिससे कि उसका भी कच्चा फ्लेवर निकल जाए। यहाँ पर लहसुन और अदरक का पेस्ट डालना रह गया था, तो उसे भी डालकर यहीं पे मसालों के साथ मैं भून लूँगी। वैसे तो अदरक लहसुन का पेस्ट प्याज भूनने के बाद और टमाटर डालने से पहले डालना था, लेकिन वो रह गया था। लेकिन अभी भी मसाले की भुनाई हो रही है तो इसी समय मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया है। ये देखिए मसालों को अच्छे से भून लिया है। तो अब इसमें मैं डाल दूँगी paneer को जिस मसाले में कोट करके रखा हुआ था वो मिक्सचर पूरा यहाँ डालकर उसे भी फिर से पकाना है जब तक कि तेल ना छूटने लगे। बेसिक प्रोसेस यही है कि जो भी चीज़ें हम यहाँ डाल रहे हैं उसका कच्चा फ्लेवर निकल जाए। जितने अच्छे से भुनाई होगी उतनी ही टेस्टी ये सब्ज़ी बन के तैयार होगी। तो ये देखिए दही वाला पूरा मिक्सचर मैंने यहाँ डाल दिया है और इसे मैं दो से तीन मिनट के लिए लो से मीडियम आंच पर भून लूँगी लगातार चलाते हुए। बहुत ज़्यादा वक्त यहाँ नहीं लगेगा बस दो से तीन मिनट में ये पूरा मसाला भुनकर तैयार हो जाएगा। मसाला अच्छे से भुन जाए उसके बाद इसमें मैं डाल दूँगी paneer. तो ये जो 200 ग्राम paneer मैंने अलग से लेके रखा हुआ है उसे हाथों से ही क्रम्बल करके ये देखिए मसल कर डाल दूँगी। तो छोटे-छोटे टुकड़ों में ये जो paneer है इसे डाल देना है और अच्छे से इसे मैं मिक्स करके भूनूंगी जिससे कि paneer का कच्चा फ्लेवर भी निकल जाए। paneer को इस तरीके से क्रम्बल करके डालने से आपको ना मिल्क पाउडर की ज़रूरत है, ना दूध की ज़रूरत है, ना क्रीम की ज़रूरत है। हमारा पूरा काम paneer के इस मसाले में ही हो जाएगा। ये paneer भुर्जी मैंने एक तरह से बनाई है और इसी ग्रेवी में paneer टिक्का को डालेंगे तो बहुत ही ज़बरदस्त ये paneer ki sabji बनके तैयार होती है। बेसिकली ये सब्ज़ी जो बन रही है ये है paneer rara. इसे paneer rara का नाम शायद इसलिए पड़ा होगा क्योंकि बहुत सारे मसालों को भून कर paneer भुर्जी बनाई है। paneer भुर्जी की ग्रेवी में paneer टिक्का पड़ेगा तो बहुत सारी चीज़ों का ये एक ज़बरदस्त कॉम्बिनेशन है और बहुत ही टेस्टी ये सब्ज़ी बन के तैयार होती है। जैसे ही आपको लगे कि ग्रेवी का मॉइस्चर कम होने लगा है और तले से हल्की सी चिपक रही है सब्ज़ी, तो आप यहाँ पर पानी डालकर इसे मिक्स कर लीजिए। ये देखिए यहाँ पर थोड़े से बारीक कटे हुए धनिया पत्ता के डंठल को डाल दूँगी तो इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा इस सब्ज़ी में और इसे भी साथ ही साथ में मैं भून लूँगी। अभी यहाँ पर ये देखिए paneer ki sabji में मैं थोड़ा सा पानी और डालूँगी, लेकिन पहले इसे अच्छे से भून लेना है। ग्रेवी को और भी फ्लेवरफुल बनाने के लिए मैंने यहाँ डाल दी है कसूरी मेथी, इसे भी मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। मसालों में मैंने यहाँ डाल दिया है किचन किंग मसाला। किचन किंग मसाले से ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनती है। अगर आपके पास किचन किंग मसाला नहीं है तो आप इसकी जगह चाहें तो गरम मसाला, धनिया पाउडर और जीरा पाउडर डाल दीजिए, उससे भी आपका काम हो जाएगा। तो ये जो ग्रेवी है ऑलमोस्ट बन के तैयार है। थोड़ा सा पानी इसमें डालकर थोड़ा सा लिक्विड ही करूँगी इस ग्रेवी को, क्योंकि अभी हमें paneer टिक्का इसमें डालना है और उसे भी करीब दो से तीन मिनट के लिए इस ग्रेवी में मैं पकाऊँगी। paneer को यहाँ पर डालने के बाद बहुत ज़्यादा ओवर कुक नहीं करना है, नहीं तो फिर बाद में paneer जो है हार्ड हो जाते हैं। तो यहाँ पर ये देखिए ग्रेवी में मैंने paneer के पीसेस डाल दिए हैं और अब इसे अच्छे से मिक्स करके दो से तीन मिनट के लिए पका लूँगी। आखिर में बारीक कटे हुए हरे धनिए से इसे गार्निश कर लेना है। तो बहुत ही ज़बरदस्त ये paneer rara की सब्ज़ी बनके तैयार हुई है और रेस्टोरेंट की किसी भी सब्ज़ी को ये फेल कर दे उस बात की तो गारंटी है। बहुत ज़्यादा आपको तामझाम भी नहीं करना है, बहुत ही सिंपल स्टेप्स हैं। बस मसालों को अच्छे से भून लीजिए और फिर बहुत ही टेस्टी सी ये paneer rara की सब्ज़ी बनके तैयार हो जाएगी। सब्ज़ी तैयार कर लेने के बाद इसे मैं एक सर्विंग प्लेट में निकाल लूँगी। ये देखिए यहाँ पर परफेक्ट रेस्टोरेंट वाला टेक्सचर है, ग्रेवी परफेक्ट रेस्टोरेंट जैसी बनी है।
और यहाँ पर ये देखिए स्मोकी फ्लेवर वाला paneer इसे और भी ज़्यादा टेस्टी बनाएगा। सर्व करने के बाद ऊपर से बारीक कटे हुए हरे धनिए से और थोड़ी सी बारीक कटी हुई हरी मिर्च से इसे गार्निश कर लूँगी। खाने में बहुत ही ज़बरदस्त और टेस्टी चटपटी ये सब्ज़ी बन के तैयार हुई है। आप इसे पूरी पराठे या नान के साथ सर्व करिए, बहुत ही ज़बरदस्त लगेगी। तो आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए, कमेंट करिए अपने एक्सपीरियंस के बारे में। दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ भी इस रेसिपी को ज़रूर शेयर करिए। मिलते हैं अगले एपिसोड में इसी तरह से एक और नई टेस्टी रेसिपी के साथ। Thanks for watching.